दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए गीकी रिशब चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को ताकि आप देख सके हमारी वीडियो सबसे पहले दोस्तो आज को आप देखते होंगे काफी मुबाइल कमपनी जैसे गूगल, शाओमी, एटसेटरा एटसेटरा अपने मुबाइल के लोंच इवन्ट पर डियक्सोमा की रेटिंग जरूब बताती है, मतलब डियक्सोमा कने उनके कैमरा को क्या स्कोर दिया अपने कस्मास को बताती है, अपने मुबाइल को प्रमोट करने के लिए वो इसका आजे टूल यूज करती है, बट ऐसा हमें कोशन इन यह उठता है जो डियक्सोमा कंपनी जो रेटिंग देती है मोबाइल के कैमरा को, डियसलार को या फिल लैंसी जो वो किस बेस पर देती हैं और वो किस अध्य सहीं है, तो आज इस वीडियो में बात करेंगे डियक्सोमा के बारे में, वालकम गई डिसी रिशव, लेट स डोस्तों ड्यम्र के प्राइवेट कंपनी से हैं इसका एकट्वार्टर ती अब सब मेर्सकर आ के स्कतिर कॉलटी को अच्छे से टेस्ट करके ये कंपनी उसको स्कोर देती और साथ ही में दोस्तों DXMR image के quality को test करने के जितने भी hardware और software होते हैं उनके supply भी करती है और साथ में consultancy service भी provide करती है company का ये कहना है कि camera की testing के process में approximately 1500 shots लिए जाते हैं और काफी clips भी बनाई जाती हैं जिनको combine करने पर अप्रोक्स टोटल 2 hours की video बन जाती है और एक image को capture करने के जितने भी components होते हैं उन सब का पूरी depth में evolution किये जाता है और काफी सारे shorts ले जाते हैं indoor भी और outdoor भी different different lighting conditions पर और different different moving objects के साथ और इसके लिए highly advanced level machines का use किये जाता है और कुछ specialized charts का भी यूज किये जाता है और सारे types के shorts लेने के बाद guys कुछ experts द्वारा उनका analyze किये जाता है और फिर exposure and contrast, color, texture, noise, artifacts और stabilization सभी को performance के coding individually score दिये जाते हैं और फिर उसके बाद एक overall score दिये जाता है और guys आपको इनकी website पर काफी ऐसे devices देखने को मिलेंगे जिनके score 100 से भी अबब है यानि कि हम यह कह सकते हैं इनके score काली 100 तक ही limited नहीं रहते हैं अब क्योंकि सब भी devices को test करने का process same है same scenes और same types की image group rankings हैं और same software हैं तो Dxomark की results काफी reliable होते हैं और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि Dxomark जिन equipment से camera को test करता है उन equipment की दूर्सी companies को supply भी करता है तो ऐसे में हो सकता है कि companies अपने camera को कुछ इस तरीके से design करें कि वो इनके test को असानी से bypass कर जाए और एक अच्छा score achieve कर ले तो दोस्तों यह साथ सब कुछ Dxomark के बारे में अगर आपको यह वीडियो helpful लगी हो तो इसको like और अपने दोस्तों के साथ share ज़ो करना तो अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया तो ज़ली से कर लीजिए को कि मैं आपके ले ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ जय हिंद